Hello friends, welcome to FDSPharmacy। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो pharmacognosy का एक्सपेरिमेंट नंबर है, to study morphological identification of clove. ठीक है, यानी जो लौंग है, Clove का मतलब होता है लौंग, आपने किचन में भी मिल जाएगी आपको, आप जाके देख सकते हो। ठीक है, लौंग मम्मी से पूछोगे वो भी दे देंगे। ठीक है, इसके बारे में आज हम मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन देखेंगे सारा, यही एक एक्सपेरिमेंट है D. Pharma का। ठीक है, और अगर आप PDF Download करना चाहते हो इसको तो हमारा वेबसाइट पर से कर सकते हो, FDSPharmacy dot in, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। ये सेम पैटर्न आपको जो D. Pharma practical manual बना ली होती है उसमें भी यही सेम पैटर्न लिखना होता है। ठीक है, उसके लिए PDF प्रोवाइड किया गया है। और वीडियो लेक्चर्स के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहले देखते हैं Aim क्या है। ठीक है, यही सेम पैटर्न आपको Practical Manual में भी लिखना है, हमने PDF दिया हुआ है, वहां से भी जाके आप देख सकते हो। To study morphological identification of clove. ठीक है, Clove यानी ये देखो लौंग। ठीक है, Clove का मतलब होता है लौंग। इसका आज हम मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन स्टडी करेंगे। ठीक है, पहले हम बात करें Aim लिख दिया, उसके बाद लिखना पड़ता है हमें Reference. ठीक है, तो Reference देखिए, Reference लिखने को होता है पैटर्न। आपको पहले लिखना पड़ता है उसका सरनेम, यानी जो भी राइटर हैं या जिन्होंने भी बुक लिखी है उनका पहले सरनेम लिखना पड़ता है। ठीक है, उसके बाद उनका जो नेम है वो लिखना पड़ता है। ठीक है, देखिए तो ये आप ये देख सकते हो, यानी हमने Reference, यानी Reference का मतलब होता है जो भी आप प्रैक्टिकल कर रहे हो या एक्सपेरिमेंट कर रहे हो वो आप किसके Reference में कर रहे हो, यानी किस बुक से आपने Reference किया है या पढ़ा है उसके अनुसार आप कर रहे हो, तो वो ये है। ठीक है, ये बुक है। तो ये बुक किस किस राइटर ने लिखी है देखिए, पहले doctor G D Gupta, doctor Shailesh Sharma और नवजीत कौर। तो हमें पहले क्या लिखना है, उनका सरनेम लिखना है। तो देखिए डॉक्टर गुप्ता, गुप्ता ये आप देख सकते हो। ठीक है, ये क्या है, उनका सरनेम है गुप्ता जी डी। फिर उसके बाद लिखना है हमें डॉक्टर शर्मा शैलेश और कौर नवजीत। ठीक है, नवजीत कौर है, लेकिन हमें पहले क्या लिखना पड़ता है, सरनेम। तो क्या हो गया, कौर नवजीत। यही पैटर्न आपको पूरा फॉलो करना है। क्यों? क्योंकि हम तो इस बुक में से Reference लेके चले हैं एग्जाम्पल के लिए, लेकिन आपने किसी और बुक में से ली हो, टीपी में से ली हो या और किसी बुक में से आप लिए हो, तो वो आपको Reference में लिखना है कि आपने कहाँ से लिया है। ठीक है, उसके बाद लिखोगे बुक कौन सी है। तो देखिए Practical Manual of Pharmacognosy. ठीक है, कौन सी है, Practical Manual of Pharmacognosy. ठीक है, जो भी बुक है वो उसका नाम लिखना है। और पब्लिश्ड बाय, जो भी पब्लिशर है उनके वो भी लिखना है, पब्लिश्ड बाय निराली प्रकाशन। ठीक है, ये आप देख सकते हो। ठीक है, पब्लिश्ड बाय निराली प्रकाशन। और पेज नंबर लिखना है आपको। ठीक है, कौन से कौन से पेज में ये एक्सपेरिमेंट है। तो देखिए पैटर्न आपको ईजी है, पहले आपको उनका नेम लिखना है, लेकिन लिखना किस पैटर्न में, पहले उनका सरनेम, उसके बाद उनका फर्स्ट नेम। ठीक है, उसके बाद लिखना है कि बुक कौन सी है। ठीक है, और आपको ये डबल कॉमा लगाना ही है। ठीक है, और यहाँ पर भी कॉमा लगाते लगाते उनका नेम लिखते जानी है, ठीक है। और उसके बाद लिखना है कि पब्लिशर कौन है, ठीक है। उसके बाद लिखना है पेज नंबर, ठीक है। चलिए अब देखते हैं biological source. Clove consist of dried flower buds of Eugenia, ठीक है। यानी जो Clove है ये क्या करता है, ड्राई फ्लावर बड्स होते हैं इसमें यूगिना के, ठीक है। Caryophyllus Thunb belong to the family Myrtaceae, family किस फैमिली से बिलोंग करती है, मिथरेसी से, ठीक है, मिथरेसी फैमिली से। ये क्या होगा, बायोलॉजिकल सोर्स, यानी ये किसमें होती है, जो फ्लावर्स होते हैं, बड्स होते हैं, किसके, यूगिना कैरियोफिलस हम के उसमें होते हैं, ठीक है। और ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं, माइथरेसिस। अब देखते हैं केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन, यानी केमिकल इनमें क्या क्या प्रेजेंट होता है। देखिए clove contain 14 to 21% of volatile oil, इसमें 14 टू 21% क्या होता है, वॉलेटाइल ऑयल होता है, ठीक है। The other constituent present और द यूगेनॉल होता है, एसिटिक यूगेनॉल होता है, ठीक है, और गैलेक्टोथेनिक एसिड होती है, एंड ट्रू क्रिस्टलाइन प्रिंसिपल्स होते हैं, ए एंड बी कैरियोफाइलिन होता है। ये सारी चीज़ें किसमें, इसमें पाई जाती हैं। तो आपको ये पूछा जाए या जो आपको जब भी एग्जामिनर एक्सटर्नल आता है तो आपको पूछ लेता है, ठीक है। मिथाइल फुरफेल, गम, रिसाइन फाइबर, ये सारी चीज़ें इसमें प्रेजेंट होती हैं, कितने कितने क्वांटिटी में ये आप देख सकते हो, ठीक है। Which is cause of with anaesthesis and antiseptic property. अब देखते हैं हम उनकी मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, ठीक है। तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर देखिए, clove is reddish brown in colour, ये तो आपको पता है कि जो लौंग होती है ये रेडिश ब्राउन इन कलर होती है, ठीक है। With an upper crown a hyperthermia, ठीक है, यानी जो अपर क्रो होता है इस वो हाइपरथेमिया होता है, ठीक है, यानी जो अपर होता है ये थोड़ा अलग सा होता है, ठीक है, ऐसा, ठीक है। The hyperthermia is sub cylindrical and tapering at the end, यानी ये सब सिलेंडर को सब सिलेंडरिकल होती है, ठीक है, ये देख सकते हो आप, ठीक है। The crown region consist of calyx, यानी जो क्राउन रीजन है वो क्या कंसिस्ट करता है, कैलेक्स और कोरोना और स्टाइल और स्टेमन, ठीक है। ये देखिए Clove हैज स्ट्रॉन्गर स्पाइस, यानी इसमें स्ट्रॉन्ग स्पाइस होती है और एरोमेटिक ऑर्डर होता है और प्रेजेंट एंड एरोमेटिक टेस्ट होती है, ठीक है। ये तो हो गई इसके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर। अब हम देखेंगे यूजर्स। तो clove is used as the antiseptic की तरह, स्टिमुलेट की तरह, कैरिमेटिव की तरह, एरोमेटिव की तरह और फ्लेवरिंग एजेंट की तरह हम इन्हें यूज करते हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। लॉन्ग बेसिकली आप किचन में ढूँढने जाओगे तो मिल जाएगी आपको। Eugenol is a user for the commercial production of vanillin, यानी इसे यूगिनॉल है, ये इसे यूज किया जाता है किसकी, कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ वेनिलिन, ठीक है। डेंटिस्ट और use clove oil as an oral anaesthesia, यानी जो डेंटिस्ट होते हैं जो क्या करते हैं, जो Clove ऑयल है यानी जो लौंग का तेल होता है इसे ओरल एनेस्थेसिक की तरह यूज करते हैं and do disinfect the root canal, ये क्या करते हैं, डिसइंफेक्ट करते हैं रूट कैनाल को।
Clove oil can stop tooth decay, यानी Clove ऑयल होता है ये क्या करता है, टूथ डिके को स्टॉप कर देता है। A few drops of the oil in water will stop vomiting, यानी अगर हम फ्यू ड्रॉप्स ऑफ ऑयल लेते हैं वाटर में तो ये क्या करता है, जो वॉमिटिंग होती है उसको स्टॉप कर देता है। Eating clove is said to be aphrodisiac, यानी जो ईटिंग अगर हम Clove खाते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, aphrodisiac. Eugenol is a also used as a local anaesthesia, यानी यूगिनॉल को एज ए लोकल एनेस्थीसिया भी यूज करते हैं कुछ लेस क्वांटिटी में, यानी स्मॉल डोसेस में, ठीक है, ठीक है। तो आपको यही पैटर्न किसमें लिखना है, यही पैटर्न आपको Practical Manual में लिखना है। पहले लिखना है एम, ठीक है, एम के बाद लिखोगे Reference, फिर biological source, chemical constitution, morphological character और यूजेस, ठीक है। यही पैटर्न आपको फॉलो करना है और PDF दिया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक से डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो हमारी वेबसाइट पर से डाउनलोड कर सकते हो। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने फार्मेसी फ्रेंड्स में जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video.